असली पढ़ाई टिंकू और रिंकी दोनों जुड़वा भाई बहन थे एक ही स्कूल में एक ही क्लास में पढ़ते थे दोनों पढ़ने में बहुत अच्छे थे लेकिन अक्सर टिंकू ही ज्यादा नमबर लाता था इस पार जब दोनों बच्चों ने साइकल दिलाने की जिद्गी तो पापा ने एक शर्त रखती पापा की बात सुनके दोनों बच्चे पढ़ाई में चुड़ गए लेकिन तिंकू कुछ ज्यादा ही स्मार्ट था उसे पता था कि नंबर्स कैसे लाते हैं वो सिर्फ उतना ही पढ़ता था जितना की एक्जाम में आने वाला है वहीं रिंकी को पढ़ाई का शौक था वो पूरी की पूरी किताबें पढ़ा करती थी देखना, साइकल तो मुझे ही मिलेगी तुझे इतना पढ़ रहे हैं सब बेकार है एक्जाम में ये सब नहीं आने वाला तुझे कैसे पता? अरे, ये देख पिछले तीन साल के क्वेस्चिन पेपर्स दिये हैं मुझे ट्यूशन वाले सर ने हमेशा इनी में से ही क्वेस्चिन्स रिपीट होते हैं ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लेना कोई शॉट कट एक्जाम में जो भी आएगा, बुक्स में से ही आएगा ना मुझे पढ़ने दे, ठिस्टब मत कर दोनों बच्चों ने अपने अपने तरीके से पढ़ाई की फाइनली एक्जाम हो गया कुछ ही दिनों में रिजल्ट घोशित हुआ और वही हुआ जैसा हर बार होता था टिंकु ने टॉप किया, रिंकी सेकेंड आई ये, अब मुझे साइकल मिलेगी, हुरे टिंकु को साइकल मिल गई, वो बहुत हुश हुआ ये लो, लेकिन ध्यान रखना ये तुम दोनों की साइकल है रिंकी को भी चलाने देना लेकिन टिंकु कहां अब किसी की सुनने वाला था वो तो बस साइकल लेके चमपत हो गया उसी दिन शाम को टिंकु और रिंकी का रिजल्ट अच्छा आने की खुशी में पूरा परिवार बाहर खाना खाने गया खाने की बाद जैसे ही होटल से बाहर निकले तो अचानक से दो लोग माइक और कैमरा लेके उनकी सामने आ गए हम लोग जीवान साइकल का प्रोमोशन कर रहे हैं बच्चों के लिए एक छोटा सा क्विज है अगर सारे जवाब सही दिये तो जीवान की टॉप मोडल वाली साइकल प्राइज में मिलेगी और साथ ही ये नया बैग और बॉटल भी दोनों बच्चों ने क्विज में पाटिसिपेट किया क्विज में जो सवाल थे वो सारे उनकी बुक्स में से ही थे लेकिन एक्जाम पेपर से बिलकुल अलग रिंकी ने बुक्स पड़ी ध्यान से पड़ी थी इसलिए उसने कुछ ही समय में क्विज के सारे क्वेशन्स हल कर दिये ये लीजी अंकर मैंने सारी क्वेशन्स कर दिये क्या बात है समय से पहली ही कर दिये पिंकु ने बहुत कोशिश की लेकिन उसे जवाब नहीं आते थे अंत में उसने भी पेपर दे ही दिया